नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के मुख्य समाचार के इस वीडियो में, जहां हम आपके लिए हर दिन लेकर आते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। एक एक करके 50 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में जानेंगे। वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। साथ ही आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दे। साथ ही वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा ले और इस घंटी को भी दबाएं ताकि आपको दिन भर की बड़ी खबरों की जानकारी लगातार मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। तो रेलवे ट्रैक और NH के किनारे बनेंगे हेलीपैड, घायलों को एयर एम्बुलेंस से तुरंत ही अस्पताल पहुंचाने की होगी कोशिश। जी हां, रेलवे ट्रैक और राष्ट्रीय राजमार्गों के किनारे हेलीपैड बनाकर घायलों को हेलीकॉप्टर एम्बुलेंस से तुरंत ही अस्पताल पहुंचाने की योजना साकार होने जा रही है। इस बाबत संसदीय समिति ने केंद्र सरकार को रेलवे और हाईवे परियोजनाओं के DPR में हेलीपैड बनाने के लिए भूमि चिन्हित करने का प्रावधान करने को कहा है। सरकार ने समिति के उक्त सुझाव को मान लिया है, जिससे देश में हेलीकॉप्टर एम्बुलेंस इमरजेंसी सेवा को बृहत स्तर पर शुरू किया जा सकेगा। परिवहन पर्यटन संबंधी संसद की स्थायी समिति ने गत माह सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्रालय को नेशनल हाईवे व रेलवे ट्रैक किनारे हेलीपैड बनाने की सिफारिश की थी, जिससे हेलीकॉप्टर एम्बुलेंस आपात लैंडिंग कर प्राकृतिक आपदा, रेल सड़क दुर्घटनाओं में घायलों को अस्पताल पहुंचा सकेंगे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो आ गया व्हाट्सएप का नया फीचर, हेट स्पीच और भद्दे मैसेज करने वाले हो जाए सावधान, वरना हमेशा के लिए होंगे बैन। जी हाँ, व्हाट्सएप की तरफ से नए सिक्योरिटी फीचर्स को एंड्रॉयड यूजर्स के लिए रोल आउट कर दिया गया है। इसमें से एक है WhatsApp message level reporting feature है। साधारण शब्दों में कहे तो यह फीचर व्हाट्सएप पर भद्दे मैसेज भेजने वालों पर लगाम लगाने के लिए लाया गया है। दरअसल पिछले लंबे वक्त से व्हाट्सएप पर हेट स्पीच और दंगे भड़काने वाले मैसेज की संख्या बढ़ रही है। साथ ही ऐसा करने वाले लोग सरकार और व्हाट्सएप की पहुंच से दूर हैं। व्हाट्सएप के नए मैसेज लेवल रिपोर्टिंग फीचर के आने के बाद अगर कोई यूजर्स आपको भद्दे या फिर गंदे मैसेज भेजता है तो आप ऐसे मैसेज को रिपोर्ट कर पाएंगे। साथ ही उसे ब्लॉक करने का भी ऑप्शन मिलेगा। अगर किसी व्हाट्सएप मैसेज पर 25 से ज्यादा यूजर्स ने रिपोर्ट कर दिया तो व्हाट्सएप ऐसे अकाउंट्स को बैन कर सकता है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो आम आदमी को बड़ी राहत, इंडियन ऑयल लेकर आया है सस्ते रेट पर LPG cylinder, कीमत मात्र 660 रुपए। जी हां, महंगाई ने आम आदमी की कमर तोड़ रखी है। LPG के घरेलू gas सिलेंडर के रेट में भले ही कमी ना आई हो, लेकिन मध्यम वर्गीय परिवार के लिए राहत की बात तो यह है कि अब आपको LPG का 10 kg का कंपोजिट सिलेंडर मात्र 660 रुपए में मिल रहा है, जिससे जहां आप कम पैसों में भी सिलेंडर खरीद सकते हैं, वहीं इस कंपोजिट सिलेंडर को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में भी सुविधा होती है। ऐसे में महिलाओं के कंपोजिट सिलेंडर काफी पसंद आ रहे हैं। 10 kg के कंपोजिट सिलेंडर का प्रयोग 14 kg के LPG gas cylinder के विकल्प के तौर पर किया जा रहा है। इस सिलेंडर की खास बात यह है कि इसमें gas की चोरी नहीं हो सकती है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो अब नकली हेलमेट, प्रेशर कुकर बेचने वालों की खैर नहीं, सरकार ने उठाया बड़ा कदम। जी हाँ, केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण ने घरेलू इस्तेमाल वाले नकली उत्पादों की बिक्री के खिलाफ अपने अभियान को तेज कर दिया है। उपभोक्ता संरक्षक नियामक ने कहा कि जाली ISI निशान वाले प्रेशर कुकर, दोपहिया हेलमेट और रसोई gas सिलेंडर बेचने वालों के खिलाफ जनहित में यह अभियान चलाया जा रहा है। CCPA पहले ही 5 ई-कॉमर्स कंपनियों को इस बारे में नोटिस जारी कर चुका है। उन्होंने कहा कि बाजारों में इस तरह के नकली उत्पादों की बिक्री पर लगाम लगाने के लिए CCPA ने सभी जिला कलेक्टरों को उन कंपनियों की जांच करने को कहा है जिनके खिलाफ उपभोक्ता अधिकारों के उल्लंघन की शिकायतें मिली है।
और अगली बड़ी खबर की बात करें तो आधार से एक दिन में 5 बार पैसे निकाल सकेंगे ग्राहक। NPCI ने तय की माइक्रो ATM या POS machine से ट्रांजैक्शन की लिमिट। जी हां, National Payment Corporation of India ने आधार से जुड़े ट्रांजैक्शन की लिमिट सेट कर दी है। अब आप आधार से चलने वाले पेमेंट सिस्टम से निर्धारित संख्या में ही पैसे निकाल सकेंगे। ट्रांजैक्शन की लिमिट पहले 50,000 रुपए तय की गई थी, जिसके बाद और भी नए नियम जोड़ दिए गए हैं। NPCI ने आधार से नकद निकासी और मिनी स्टेटमेंट पाने की लिमिट को निर्धारित कर दिया है। नई गाइडलाइंस के मुताबिक जो बैंक आधार से माइक्रो ATM या POS machine चलाते हैं और ग्राहकों को कैश देते हैं, अब उन्हें हर दिन प्रति ग्राहक के हिसाब से अधिकतम 5 कैश विड्रॉल करने की सुविधा देंगे। अर्थात आधार से चलने वाले किसी टर्मिनल पर एक दिन में कोई ग्राहक अधिकतम 5 बार पैसे निकाल सकेगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो ब्रिटिश रिसर्चर्स का दावा, कोलेस्ट्रॉल की दवा से 70% तक घट सकता है कोरोना वायरस का खतरा। जी हां, कोलेस्ट्रॉल घटाने वाली दवा फेनोफाइब्रेट से कोरोना के संक्रमण का खतरा 70% तक घट सकते हैं। रिसर्चर्स का दावा है कि इस दवा में मौजूद फेनोफाइब्रिक एसिड कोविड के संक्रमण को घटाती है। शुरुआती क्लिनिकल ट्रायल में साबित भी हुआ है। फेनोफाइब्रेट एक ओरल ड्रग है। इसका इस्तेमाल ब्लड में कोलेस्ट्रॉल और लिपिड को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। दुनिया भर में दवा आसानी से उपलब्ध है और सस्ती भी है। रिसर्च के परिणाम बताते हैं कि फेनोफाइब्रेट में कोरोना के संक्रमण को गंभीर होने से रोकने की क्षमता है। यह वायरस को फैलने से रोकने में भी मदद करती है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो रसोई gas पर जल्द शुरू हो सकती है सब्सिडी, 303 रुपए की छूट संभव। जी हां, महंगाई से आज आम जनता परेशान है। एक और जहां घरेलू gas सिलेंडर के दाम 900 रुपए पहुंच गए हैं, वहीं इसके बढ़ते दामों ने किचन का बजट पूरी तरह से बिगाड़ कर रख दिया है। वहीं पिछले कुछ समय से लोगों को भी बैंक खातों में सब्सिडी की राशि नहीं पहुंची है। लेकिन अब आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अगर पिछले काफी वक्त से आपको सब्सिडी के पैसे नहीं मिले हैं तो केंद्र सरकार इनको फिर से बहाल करने पर विचार कर रही है। यानी कि केंद्र सरकार petrol डीजल पर टैक्स में छूट के बाद रसोई में कुछ राहत दे सकती है। ऑयल मार्केटिंग कंपनियों की तरफ से gas डीलर्स को मिले संकेत के मुताबिक रसोई gas सिलेंडर पर सरकार 303 रुपए तक की राहत देने का विचार कर रही है। टेंशन बढ़ा रहा कोरोना का ग्राफ, एक सप्ताह में ही 6 गुना बढ़े केस, मौत के आंकड़ों में आई तेजी। जी हां, देश में पिछले कुछ समय से कोरोना वायरस के मामलों में जमकर बढ़ोतरी देखने को मिली है। सिर्फ कोरोना ही नहीं जबकि उसका नया वेरिएंट ओमिक्रॉन भी तेजी से पैर पसार रहा है। हालात ऐसे है कि एक सप्ताह में ही संक्रमितों की संख्या में 6 गुना बढ़ोतरी देखने को मिली है। इसकी वजह ओमिक्रॉन को माना जा रहा है, क्योंकि इसकी वजह से वैक्सीन लगा चुके लोग भी संक्रमित हो रहे हैं। कोरोना के आंकड़ों में बढ़ोतरी के साथ देश में महामारी से मरने वालों की संख्या भी इस दौरान बढ़ी है। हालांकि इसका रफ्तार बहुत कम है। इससे पता चलता है कि ओमिक्रॉन दूसरी लहर जितना खतरनाक नहीं है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो आधार वेरिफिकेशन पर उदय की बड़ी तैयारी, नहीं होगी फिंगरप्रिंट स्कैन की जरूरत, सिम खरीदने से पेंशन पाने में आपका स्मार्टफोन आएगा काम। जी हां, मौजूदा वक्त में फिंगरप्रिंट, आइरिस स्कैनर और वन टाइम पासवर्ड का ऑथेंटिकेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन जल्द ही स्मार्टफोन से ऑथेंटिकेशन प्रक्रिया को पूरा किया जा सकेगा। साधारण शब्दों में कहे तो यूजर्स को अभी राशन और पेंशन जैसी सुविधाओं का लाभ लेने के लिए फिंगरप्रिंट या फिर आंखों को स्कैन करना होता है, लेकिन जल्द ही इसकी जगह स्मार्टफोन को इस्तेमाल किया जा सकेगा। इसके लिए उदय आपके स्मार्टफोन को यूनिवर्सल ऑथेंटिकेशन की तरह विकसित करने का काम कर रही है। इसके बाद लोगों को सरकारी सुविधाओं का लाभ लेने के लिए दफ्तरों या फिर किसी दूसरे सरकारी संस्थान के चक्कर नहीं लगाने होंगे। आधार कार्ड होल्डर व्यक्ति घर पर बैठकर आधार कार्ड को वर्चुअली स्मार्टफोन से वेरीफाई कर पाएगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो पंजाब नेशनल बैंक के सेविंग अकाउंट में अब डबल रखना होगा न्यूनतम बैलेंस, कम पैसा रखने पर चार्ज भी दोगुना। जी हां, पंजाब नेशनल बैंक ने अपने ग्राहकों को जोर का झटका जोर से ही दिया है। सरकारी बैंक ने सामान्य बैंकिंग परिचालन से संबंधित विभिन्न सेवाओं के लिए लगने वाले शुल्क में बढ़ोतरी कर दी है। ये बदलाव जल्द ही लागू होंगे। बैंक ने बचत खातों, लॉकर्स, डिमांड ड्राफ्ट और करंट अकाउंट जैसी सुविधाओं के नियमों में भी बदलाव किया है। बचत खाते में अब कम बैलेंस होने पर लगने वाला चार्ज भी दोगुना कर दिया गया है। डिमांड ड्राफ्ट को कैंसिल कराने पर अब 50 रुपए ज्यादा देने होंगे। अब शहरी इलाकों में रहने वाले ग्राहकों के लिए अपने बचत खाते में कम बैलेंस होने पर अब तक 300 रुपए था, जो कि अब 600 रुपए हो गया है। ग्रामीण इलाकों के ग्राहकों को मिनिमम बैलेंस से कम राशि होने पर 200 रुपए की जगह 400 रुपए प्रति तिमाही चार्ज देना होगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो ड्राइविंग लाइसेंस के लिए नहीं देना होगा आरटीओ पर ड्राइविंग टेस्ट, आज से बदल गया नियम। जी हां, ड्राइविंग लाइसेंस को प्राप्त करने की प्रक्रिया को और भी आसान बनाते हुए आज सरकार ने इसके नियमों में एक बड़ा बदलाव किया है। ड्राइविंग लाइसेंस आवेदकों को आज से क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय यानी आरटीओ के माध्यम से ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त करने की कठिन प्रक्रिया से नहीं गुजरना पड़ेगा। दरअसल परिवहन मंत्रालय ने ड्राइविंग प्रशिक्षण केंद्रों को मान्यता देने के लिए नए नियमों को अधिसूचित किया है, जहां उम्मीदवारों को उच्च गुणवत्ता वाले ड्राइविंग पाठ्यक्रम प्रदान किए जाएंगे और एक बार परीक्षण पास हो जाने के बाद उन्हें ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त करने के समय ड्राइविंग परीक्षण से छूट दी जाएगी। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो अगर नहीं है ज्यादा जोखिम तो कोरोना मरीज के संपर्क में आने पर टेस्ट कराने की नहीं है जरूरत, केंद्र ने जारी की नई एडवाइजरी। जी हां, देश में कोरोना और ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों के बीच कोविड सैंपल के टेस्टिंग के लिए ताजा दिशा निर्देश में Indian Council of Medical Research ने कहा कि कोविड मरीजों के आए संपर्कों को तब तक टेस्टिंग की आवश्यकता नहीं है जब तक कि उन्हें उम्र या कॉमरेडिटी के आधार पर हाई रिस्क के रूप में पहचाना नहीं जाता है। ICMR के बयान में कहा गया है कि होम आइसोलेशन के बाद डिस्चार्ज किए गए मरीजों या कोविड-19 फैसिलिटी से डिस्चार्ज होने वाले मरीजों का टेस्टिंग करने की आवश्यकता नहीं है। हालांकि खांसी, बुखार, गले में खराश या स्वाद या गंध की कमी और अन्य कोविड लक्षणों जैसे लक्षणों वाले व्यक्तियों का टेस्टिंग करने की आवश्यकता है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो प्लास्टिक के तिरंगे पर गृह मंत्रालय सख्त, राज्यों से कहा इसका इस्तेमाल बंद कराए। जी हां, केंद्र ने राज्यों से प्लास्टिक से बने तिरंगे का इस्तेमाल न होने देने को कहा है। केंद्र ने सुनिश्चित करने को कहा है कि लोग प्लास्टिक के राष्ट्रीय झंडे का इस्तेमाल न करें, क्योंकि गैर बायोडिग्रेडेबल वस्तुओं से बने आइटम का उचित निपटान सुनिश्चित करना एक व्यवहारिक समस्या है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को भेजे पत्र में कहा कि राष्ट्रीय ध्वज देश के लोगों की आशाओं और आकांक्षाओं का प्रतिनिधित्व करता है और इसलिए इसे सम्मान की स्थिति में होना चाहिए। ज्यादातर महत्वपूर्ण राष्ट्रीय सांस्कृतिक और खेल आयोजनों में कागज के स्थान पर प्लास्टिक से बने झंडों का इस्तेमाल किया जाता है और ये लंबे समय तक विघटित भी नहीं होते हैं। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो कोरोना संक्रमण के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाते हैं सर्दी जुकाम वाले वायरस, वैज्ञानिकों का दावा। जी हां, सर्दी जुकाम जैसी परेशानी पैदा करने वाले कोरोना वायरस के खिलाफ जिन लोगों की प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होती है उनमें कोविड-19 से लड़ने की ताकत अधिक हो जाती है। शोधकर्ताओं ने यह दावा हालिया अध्ययन में किया है। शोधकर्ताओं ने SARS-CoV-2 के प्रकाश में आने से पहले 4 अन्य मानव कोरोना वायरस के विश्लेषण के लिए 825 नमूने लिए थे।
बाद में SARS-CoV-2 से संक्रमित 389 लोगों के नमूने का भी परीक्षण किया गया। कंप्यूटर आधारित मॉडल के साथ इन विश्लेषणों का मेल करने के बाद शोधकर्ताओं ने निष्कर्ष निकाला कि किस प्रकार एंटीबॉडी हमलावर वायरस को निष्क्रिय करती है। पता चला कि SARS-CoV-2 से कोविड-19 बीमारी होती है, जबकि अन्य कोरोना वायरस सर्दी जुकाम जैसी सामान्य समस्याएं पैदा करते हैं। दोस्तों, आज की खबरों में बस इतना ही। इसी तरह हर रोज काम की खबरें जानने के लिए आप हमेशा हमारे साथ जुड़े रहें। हमारे साथ जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा लें और साथ ही इस घंटी को भी दबाएं ताकि आपको हर खबर की सटीक जानकारी मिल सके। जय हिंद, जय भारत।